Good day to all of you मैं आसा करता हूँ कि आप सभी को राइटर में अभी तक जो भी सिखाया गया है आप सभी को याद होगा और उसमें आपको कोई भी समस्या नहीं होगी अब आप सभी अपने कम्प्यूटर को आउन करें और राइटर की फाइल को बताया गए तरीके से ओपन करें अगर कोई समस्या हो तो आप वीडियो की मदद से ओपन करना सीखें आज आप वीडियो को देखकर एक नए तरीके से फाइल को ओपन करना सीखें सबसे पहले आप desktop पर open office लिखे file अत्वा उसके symbol को डूड़ना होगा जैसे की सामने वीडियो में दिखाया गया है अब ऐसे ही symbol अपने desktop पर डूड़े और उस पर अपने mouse या touchpad के द्वारा pointer को लेकर जाए और वहाँ पर left button से एक साथ में दो बार click करें फिर आपके सामने दिखाया जा रहे है वीडियो की तरह एक window आ जाएगी यहाँ पर open office के बहुत से components दिखाई दे रहे होंगे इस window को आप quick start window कहते हैं यहाँ पर आपको text document को select करने के लिए उस पर एक बार left button से click करें जिससे की आपकी open office writer की file open हो जाएगी क्या आप सभी ने writer की file को open कर लिया है या नहीं अगर नहीं तो दुबारा से आप writer की file को open करना सीखें आज की कक्सा में आप menu बारे में सीखेंगे writer की file में बहुत से menus हैं जैसे file, edit, view, insert और भी लेकिन इस कक्सा में हम सिर्फ file menu के कुछ sub menus जैसे की new, open, recent document, save, save as, export as PDF के बारे में सीखेंगे और उनका कैसे उप्योग करते हैं या भी सीखेंगे सामने दिये गए paragraph को type करें और फिर आगे बताये जा रहे है option को ध्यान से सुने और समझें सबसे पहले आप save करना सीखेंगे क्या बता सकते हैं कि save का उप्योग क्यों करते हैं अगर आप कोई file बना रहे हैं या कोई महतोपून document को type कर रहे हैं और उस file में आप वभी से में कुछ और add करना चाहते हैं तो आप save option का उप्योग करेंगे save करने के लिए आप shortcut command control plus s का उप्योग करेंगे आईए वीडियो को देख कर सीखते हैं कि file को कैसे save करते हैं आप सभी वीडियो को द्यान से देखें save करने के लिए आप menu बार के file option पे जाए और अपने touchpad या mouse के left बटन को क्लिक करें एक box open होगा इस box के अंदर आपको save लिखे हुए option को ढूड़ना है और उसके बाद इस पर click कर देना है जैसे ही आप click करेंगे एक box open होगा इस box के अंदर आपको location चेंज करना है जो की address बार यहाँ पे है यहाँ से आपको desktop लेना है और उसके बाद अब यहाँ पर आप अपने file के नाम को type करें जो भी आप अपने file का नाम देना चाहते हैं चाहे आप अपने नाम ही लिख लीजिए उसके बाद आप save लिखे हुए option पर click कर दें जिससे की आपका यह file save हो जाएगा save करने के लिए आप shortcut command ctrl plus s का भी उपयोग कर सकते हैं जब आप save करेंगे या save कर लेंगे उसके बाद आप title बार के अंदर देखिए यहाँ पर आपके file का नाम आ जाएगा तो इस तरीके से आप save कर सकते हैं आपने इस file को desktop पे save किया है तो इस file को minimize किजिए और अपने desktop पर देखिए कि यह file save हुआ है या नहीं जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है इस तरह से आप अपने file को save कर सकते हैं क्या आप जानते हैं कि open का उपयोग क्यों करते हैं अगर आप किसी file को save करके फिर से आप उसी file में कुछ type करना चाहते हैं तो उस समय आप open sub menu का उपयोग करेंगे इसके लिए shortcut command control plus O होती है आईए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि open कैसे करते हैं आप सभी वीडियो को ध्यान से देखें open करने के लिए आप menu bar के file option पर लेकर आएं और left button को क्लिक करें उसके बाद open लिखे हुए option पर left button क्लिक कर दें एक box open होगा जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है अब इस box के अंदर आप अपने document को ढूंडें जिसे आपको open करना है अब यह आपको देखना होगा कि आपको document जो है कहां पर है desktop पे है, downloads में है, recent में है या documents में है जैसे कि अभी आप address बार में देखें, desktop लिखा हुआ है यानि कि हम अभी अपने desktop के file को open कर रहे हैं ऐसे आप file को select करें उसके बाद जैसे ही आप file को select करेंगे आपका file select हो जाएगा और उसके बाद open लिखे हुए option पर click कर दें तो इस तरह से आप अपने file को open कर सकते हैं इसके लिए shortcut command control plus o का उप्योग कर सकते हैं आईए अब save as के बारे में सिखें save as से आप अपनी save की हुई file की location और किस नाम से file को save किया है या भी देख सकते हैं और उस file का नाम और location भी change कर सकते हैं अगर इसे आप simple तरीके से समझे तो save as से आप किसी file की location, file को किसी दूसरे नाम से change कर सकते हैं इसके लिए shortcut command control plus shift plus s होता है आईए वीडियो को देख कर सीखते हैं कि save as कैसे करते हैं save as आप तब करेंगे जब आप अपने save की हुई file को open करने के बाद उसमें कुछ type करें जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है और type करने के बाद आप चाहते हैं कि यह file आपके पुराने file के साथ ना save हो तो आप save as का उप्योग करेंगे save as से आप अपने file का location चेंज कर सकते हैं और इस file का नाम चेंज कर सकते हैं आप सभी वीडियो को ध्यान से देखें आपकी पुरानी वाली file जो अभी आपने save किया था उसी file को open किया आपने उसमें कुछ type किया और अब इस file को हमें कहीं और save करना है save as करने के लिए आप सभी अपने pointer को या cursor को menu बार के file लिखे हुए option पर लेका राएं और अपने left बटन को click करें एक box open होगा इस box के अंदर आपको save as लिखी हुए option को डूटना है और उस पर click कर देना है जैसे ही आप इस पर अपने touchpad या mouse के left बटन को click करेंगे एक box open होगा इस box के अंदर आप अपने file के location को change कर सकते हैं जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है या आप अपने file के नाम को change कर सकते हैं और फिर आप इसे save लिखे हुए option पर click कर दें अब आप ये देख लें कि आपको अपने file का location change करना है या file का नाम उसके बाद save लिखे हुए option पर click कर दें तो ये आपका file save हो जाएगा इसके लिए आप shortcut command control plus shift plus s का उप्योग कर सकते हैं अब इसे minimize किजिए और desktop पे check किजिए कि आपका ये file save हुआ या नहीं जैसे कि आपको विडियो में दिखाया जा रहा है तो इस तरह से आप save as का उप्योग कर सकते हैं क्या आप सभी बता सकते हैं कि हम new का उप्योग क्यों करते हैं new का उप्योग हम नया आप file अत्वा नया writer का page लेने के लिए करते हैं अब आप सब बता सकते हैं नया file हम कब लेते हैं जब आप कोई document टाइप कर रहे हो या बना रहे हो वह document complete कर लेते हैं फिर से आप किसी नय document पर काम करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको new page की जरूरत होती है उस समय हम new का उप्योग करते हैं आप एक साथ बहुत से नय page ले सकते हैं और एक साथ अलग-अलग page पर अलग-अलग कारे कर सकते हैं new file हम shortcut तरीके से भी ले सकते हैं इसके लिए हम control plus n का उप्योग करेंगे आईए वीडियो को देख कर सीखते हैं कि new option का उप्योग कैसे करते हैं जैसे कि आप सभी जानते हैं new option का उप्योग हम नया page लेने के लिए करते हैं आप सभी वीडियो को ध्यान से देखें new करने के लिए आप सभी अपने cursor या pointer को menus बार के file लिखे हुए option पर लेकर आये और एक बार left button को click करें जिससे कि एक box open होगा इस box के अंदर बहुत सारे option open होगे इनको हम sub menus कहते हैं अब इस box के अंदर आपको new लिखे हुए option पर अपने pointer को लेकर आना है जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है और उसके आगे आपको text document लिखे हुए option पर लेकर आना है और यहाँ पर अपने touchpad या mouse के left button को click कर देना है जिससे कि एक नया page आ जाएगा इसके लिए आप shortcut command control plus n का भी उप्योग कर सकते हैं इस तरह से आप new page ले सकते हैं अब आप recent document के बारे में सीखेंगे क्या आप बता सकते हैं recent document से क्या होता है recent document एक ऐसा option होता है या आपको उन files के बारे में बताता है जिन files पर आपने कुछ काम करके save की थी अथवा उनको open किया था आईए अब वीडियो को देख कर सीखते हैं कि recent document से क्या होता है और इसे कैसे करते हैं recent document के लिए आप menu बार के file option पर आए और फिर अपने touchpad या mouse के left button को click कर दें एक box open होगा इस box के अंदर आप recent documents को ढूड़ें और उस पर अपने pointer को ले जाएं एक और box open होगा इस box के अंदर आपकी वह file मिलेंगी जो आपने कुछ दिर पहले save किया है या save किये हुए file को open किया है इन में से आप किसी एक document को select करें और उस पर अपने touchpad या mouse के left button को click कर दें जिससे कि आपका वह file open हो जाएगा तो इस तरह से आप recent document का उप्योग कर सकते हैं अब आप export as PDF के बारे में सीखेंगे क्या आप जानते हैं PDF का पूरा नाम क्या होता है PDF का full form portable document format होता है क्या आप बता सकते हैं PDF फाइल का उप्योग क्यों करते हैं PDF एक ऐसा format होता है जिसमें कोई भी user कुछ type नहीं कर सकता इस file को आप सिर्फ देख सकते हैं और इसके text को copy paste कर सकते हैं क्या आप बता सकते हैं export as PDF का उप्योग कप करते हैं PDF की file हम इसलिए बनाते हैं क्योंकि इस file के अंदर कोई भी user कुछ भी change नहीं कर सकता है या सिर्फ read करने के काम आता है इसमें हम कुछ भी type नहीं कर सकते हैं PDF file को सुरक्षित रखने के लिए उप्योग में लाते हैं इसे हमारे document में कोई user किसी भी प्रकार की editing नहीं कर सकता है PDF file को open करने के लिए आपके पास add of reader का software होना चाहिए जिसके दुआरा आप PDF की file को read कर सकते हैं आईए वीडियो को देख कर सीखते हैं कि writer की file को PDF में कैसे convert करते हैं इसके लिए आप सभी menu बार के file लिखे हुए option पर अपने pointer को लेकर आए जैसे कि आप सभी को वीडियो में दिखाया जा रहा है उसके बाद यहाँ पर left button को click करें एक box open होगा इसके अंदर export as PDF लिखे हुए option पर अपने pointer को लेकर आए और फिर touchpad या mouse के left button को click करते हैं जिससे कि एक और box open हो जाएगा इस box के अंदर बहुत सारे option दिए गये हैं इनमें आपको कोई changes नहीं करने हैं आपको सिर्फ दिखाय जा रहा है वीडियो के मादयम से export लिखे हुए option पर अपने pointer को ले जाना है और फिर अपने touchpad या mouse के left button को click कर देना है एक और box open होगा इस box के अंदर आप अपने file को save कर सकते हैं जैसे कि आपको save या save as करके बताया गया है तो यहाँ पर आपको अपने file का नाम type करना है जो भी आप इस file का नाम देना चाहते हैं आप यहाँ पर type करें जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है उसके बाद save लिखे हुए option पर click कर दें जिसे कि या आपके writer का file PDF के file में convert हो जाएगा अब इसे देखने के लिए आप अपने इस writer के file को minimize करें और आप उस location पर देखें जहाँ पर आपने इस file को save किया है जैसे कि हमने इस file को अपने desktop के save किया है तो आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है अब इसे open करने के लिए आप अपने pointer को इस file के उपर रखें और left button को दो बार click कर दें जिसे कि या file open हो जाएगा अब आप सब देख रहे होंगे कि आपका cursor इस file के अंदर blink कर रहा है जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है और इसके अंदर कुछ भी type करें type नहीं हो सकता है तो इस तरह से आप PDF की file को बना सकते हैं क्योंकि आज की कक्सा यहीं पर समाप्त होती है आप writer की file को close करें file को close करने में कोई समस्या हो तो आप वीडियो की मदद से सीखें सभी अपने cursor को page के dynasite कोने में cross के button पर लेका जाएं और वहाँ अपने mouse या touchpad के left button को दबा दें आपके screen पर एक box आजाएगा जिस पर तीन option दिये गया होंगे save, discard और cancel क्योंकि हमें इस file को save नहीं करना है इसलिए हमें discard वाले button पर click करें जिससे file close हो जाएगी अब आप सभी अपने computer को shutdown करें अगर computer को shutdown करने में कोई समस्या हो तो आप video की मदद से सीखें आईए अब सीखते हैं कि हम computer को shutdown कैसे करते हैं आप सभी अपने pointer को start button पर लेकर आएं इस start button पर अपने touchpad या mouse के left button को एक बार click करें अब इस box के अंदर आपको shutdown लिखे हुए option को डूड़ना है और वहाँ पर अपने pointer को लेकर जाना है इस shutdown option पर pointer रखने के बार अपने touchpad या mouse का left button क्लिक कर देना है जिससे कि आपका computer shutdown हो जाएगा यानि कि बंद हो जाएगा आज की कगसा में आप सभी ने सीखा file menu के sub menu के बारे में जैसे की new, open, recent documents, save, save as और export as PDF के बारे में सीखा और इनका उप्योग कैसे करते हैं या भी सीखा